तो पाँच महीना पहले मैक ओएस में शिफ्ट हुआ था इस Mac Mini M2 के साथ। और दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोग को अपने पाँच महीने का शानदार अनुभव शेयर करने वाला हूँ कि इन पाँच महीनों में मैक ओएस के साथ मुझे क्या-क्या अमेजिंग अनुभव हुआ और क्या-क्या दिक्कतें हुई एज ए विंडोज यूजर, और क्या भविष्य में आपको ये Mac Mini M2 लेना चाहिए या एक और ऑप्शन विंडोज की तरफ जाना चाहिए। इन तमाम पहलुओं पर आज बिल्कुल अच्छे से और शांत दिमाग से फुल कंसंट्रेशन के साथ चर्चा करने वाला हूं। और दोस्तों, ये जो वीडियो होने वाली है बिल्कुल कमाल की होने वाली है। आपके जो भी सवाल वगैरह है Mac mini से रिलेटेड, सारा कंफ्यूजन दूर होने वाला है, क्योंकि मैं अपने पाँच महीने का अनुभव के साथ साथ full review Mac mini M2 का शेयर कर रहा हूं, जो कि आप बहुत ही आराम से बैठ करके समय निकाल करके कुर्सी की पेटी बांध लीजिए और इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। और दोस्तों, साथ ही साथ मैं ये भी बात करने वाला हूं कि इसका जो प्राइसिंग है अंडर सिक्सटी थाउजेंड, इसमें बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं। तो क्या ये Mac Mini M2 सही डील है या पंद्रह हजार लगा करके और मैकबुक एयर एम वन की तरफ जाएं या कोई विंडोज में एक अच्छा पीसी बिल्ड करवा ले। तो बहुत सारे दोस्तों ऑप्शंस हैं इसके सामने। इन तमाम बिंदुओं पर भी चर्चा करेंगे और देखेंगे कि क्या आपके लिए बेस्ट वैल्यू फॉर मनी प्रदान होगी। तो दोस्तों, बिना देर किए हुए इस वीडियो को करते हैं शुरू। दोस्तों, चूंकि ये review वीडियो है तो प्रोज एंड कॉन्स तो होने ही चाहिए। तो दोस्तों, Mac Mini M2 का सबसे पहले प्रोज की बात कर लेते हैं। और अगर पहले पॉइंट्स की बात करें तो दोस्तों, इसकी टाइमिंग। अब टाइमिंग कैसे इफेक्ट करती है आपके डेली लाइफ में, वो मैं आपको कुछ एग्जाम्पल के द्वारा बताने वाला हूं। जैसे कि दोस्तों, विंडोज में जब कोई वीडियो एडिटिंग करता था, फोर के तो होता नहीं था, टेन एटी पी करता था। दस मिनट का जो फाइल था उसको रेंडरिंग करने में मुझे कम से कम एक घंटा के आसपास लगता था। लेकिन Mac Mini M2 में मैक ओएस में इसका जो बेसिक सॉफ्टवेयर है आई मूवीज, उसमें एडिटिंग करता हूं। और अभी ये जो वीडियो देख रहे हैं ये आई मूवीज में भी एडिटिंग किया गया है। तो सोच सकते हैं कि ये जो 10 मिनट की जो वीडियोज होती है ये 2 मिनट या 1 मिनट में रेंडर करके देता है। तो कुल मिलाकर के समय की बचत होती है। और उतना देर में दोस्तों मैं तो इसको पोस्ट भी कर देता हूँ जितना मैं विंडोज सिर्फ रेंडर करता था। तो ये समय की बचत बहुत ज़्यादा हो जाती है। उसके साथ ही साथ दोस्तों, ये इतना फास्ट है, इतना फास्ट है, सारे वर्क इतना फास्ट तरीके से कर देता है कि आप बस आपसे 100 गुना तेज है ये जान लीजिए। आप जितना इनपुट दीजिएगा वो करके तुरंत आपको दे देगा। जरा सा भी आपको वेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। वेटिंग वाला सिस्टम है ही नहीं इसमें, जो कि विंडोज़ में बहुत ज़्यादा देखने को मिल जाता था। तो ये जो टाइमिंग की बचत होती है ये कमाल का अनुभव है, अमेजिंग अनुभव है। अगर आपके पास आईफोन है, आईपैड है, तो एक कमाल का इकोसिस्टम बन जाएगा अगर आप Mac Mini M2 लेते हैं। वो इसलिए कि जब आप आईफोन में वीडियो शूट कीजिएगा तो एयर ड्रॉप के जरिए आप अपने जो फाइल्स है उसको आईपैड में भी ट्रांसफर कर सकते हैं और अपने Mac mini में बहुत ईजिली और बहुत फास्ट तरीके से, चाहे कितना बड़ा भी फाइल्स हो। तो मैं यही करता हूँ। अभी जो आप वीडियोस देख रहे हैं दोस्तों, ये वीडियो आईफोन 13 से शूट हो रही है और इसको मैं तुरंत एयर ड्रॉप के जरिए इस Mac mini में शिफ्ट कर दूंगा और उसके बाद मैं इसको एडिटिंग कर दूंगा। इतना फास्ट हो जाता है। और इसके साथ ही साथ अगर आपके पास कोई कॉल आ रही है, अगर सेम एप्पल आईडी से लॉगिन करके रखे हैं तीनों में कॉल जो है आप पिक कर सकते हैं किसी में भी। आप अगर आपका फ़ोन कहीं और चार्ज हो रहा है, अगर कॉल आती है तो आप बिना उठे हुए आप अपने अगर Mac mini में काम कर रहे हैं वहाँ चले जाइएगा, उसको पिकअप कर लीजिए। अगर आप आईपैड में काम कर रहे हैं वहीं से पिकअप कर लीजिए, जवाब दे दीजिए, मैसेज कर दीजिए, ओवरऑल सारे वर्क आपका कंप्लीट देखने को मिलेगा। तो आपको इतना समय की बचत हो जाएगा। तो ये इसका इकोसिस्टम दोस्तों बहुत लाजवाब है। दोस्तों अब अगली पॉइंट्स की बात कर लेते हैं, वो है इसका वीडियो एडिटिंग। दोस्तों वीडियो एडिटिंग पर बहुत सारे सवाल आप लोग के आते हैं, तो मैं साफ-साफ दोस्तों बता दूं बहुत ही संक्षेप में कि आप किसी भी तरीके की वीडियो एडिटिंग करें कोई भी सॉफ्टवेयर से, जैसे कि बेसिक जो है इसका आई मूवी जो कि आप फ्री ऑफ कॉस्ट देखने को मिलेगा, उसमें भी बहुत ही प्रोफेशनल तरीके से आप वीडियो एडिटिंग कर पाइएगा। ये जो आप वीडियो देख रहे हैं टेन एटी पी में सिनेमैटिक रिकॉर्डिंग हो रही है आईफोन 13 से, इसी Mac mini से एडिटिंग हुई है जो कि आप अभी देख रहे हैं। दोस्तों बहुत ही शानदार तरीके से आप वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं फोर के में, एट के नहीं कर पाइएगा लेकिन फोर के बिंदास कर पाइएगा। इसके साथ ही साथ फाइनल कट प्रो और जो भी शक्तिशाली सॉफ्टवेयर है वो सारा कुछ इसमें कैपेबल है दोस्तों। और एक नोट पॉइंट में बता दूं कि अगर आपको दविंची रिजॉल्व भी यूज करना है तो उसके लिए एट जी बी वाले वेरिएंट के साथ मत जाइएगा, ऑलवेज आपको सेलेक्ट करना है सिक्सटीन जी बी वाले वेरिएंट के साथ, क्योंकि दोस्तों ये जो विंजी रिजॉल्व है बहुत लार्ज और ह्यूज सॉफ्टवेयर है, ये इसमें ज़्यादा स्पेस लेता है। तो दोस्तों वीडियो एडिटिंग कुल मिलाकर के ओवरऑल कमाल का है, इसके लिए कोई सवाल ही नहीं कर सकते हैं। और इससे रिगार्डिंग मैं वीडियोस बना रखा हूँ, आई बटन में आप चेक कीजिएगा, इसका फुल वीडियो एडिटिंग टेस्ट किया हूँ, आप जाकर के उसको देखिएगा। दोस्तों पोर्ट्स के मामले में सब कुछ ओके ओके है। दो आपको यूएसबी देखने को मिल जाएगा, दो आपको थंडरबोल्ट देखने को मिल जाएगा, एक एचडीएमआई देखने को मिल जाएगा, उसके साथ ही साथ दोस्तों एक थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी देखने को मिल जाएगा, जिससे आप अपना गाना का अनुभव ले सकते हैं। या वीडियो एडिटिंग में अगर आप गेमिंग भी थोड़े बहुत करते हैं या वीडियो एडिटिंग करते हैं तो उसमें आप हेडफोन लगा करके आप इसको आनंद ले सकते हैं, या कोई भी आउटपुट डिवाइसेस लगा सकते हैं। कूलिंग के लिए फैन का भी ऑप्शन दिया गया है जो कि बहुत ही कूल रखता है। यही एक एडवांटेज है मैकबुक एयर और Mac mini में। पोर्ट्स की आवश्यकता है तो आप हब ले सकते हैं और तमाम सभी तरह के लगभग हब जो भी है यूएसबी हब्स वो सपोर्टेबल है। आप अपने श्रद्धा अनुसार, बजट के अनुसार इसमें कनेक्ट करके आप लाभ उठा सकते हैं। दोस्तों अगर डिस्प्ले की बात कर लिया जाए कि कितना सपोर्टेबल है तो दोस्तों दो जो थंडरबोल्ट है उसके साथ आप इजिली फोर के या सिक्स के डिस्प्ले आप कनेक्ट कर पाइएगा और जो एचडीएमआई है उसके साथ भी फोर के डिस्प्ले कनेक्ट कर पाइएगा। डिस्प्ले से रिलेटेड एक वीडियो बनाया हूँ, उसको भी जाकर के आप चेकआउट कीजिएगा कि कैसे कनेक्ट किया हूँ और एक से अधिक डिस्प्ले वगैरह उसको कनेक्ट करके आपको लाइव दिखाया हूँ। तो दोस्तों एक साथ तीन डिस्प्ले आप इजीली कनेक्ट कर पाइएगा, दो फोर के डिस्प्ले और एक सिक्स के डिस्प्ले। और दोस्तों अगर चार भी करना है तो उसके लिए आपको यूएसबी हब का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं, आप शेयर मार्केट का काम करना चाहते हैं, एडिटिंग करना चाहते हैं, एक से अधिक डिस्प्ले में काम करना चाहते हैं, उसके लिए बहुत ईजिली ये हैंडल कर लेता है। और मैं लाइव इसको करके देखा हूँ, आप उस सारी वीडियोस को जरूर चेकआउट कीजिएगा। दोस्तों अब बारी आती है इसकी प्रोडक्टिविटी की। जैसे ही मैक ओएस का नाम आता है दोस्तों, प्रोडक्टिविटी के मामले में सबसे पहले दिमाग में ये बात आती है, क्योंकि इसकी जो प्रोडक्टिविटी है वो बिल्कुल ऑसम लेवल की है। क्योंकि दोस्तों अगर आप सीपीयू से रिलेटेड काम करना चाहते हैं तो ये Mac mini आप ही के लिए है, लेकिन आप जीपीयू से रिलेटेड काम करना चाहते हैं जैसे कि गेमिंग वगैरह हो, ग्राफिक्स वाली बात आती है, तो ये आपके लिए नहीं है। लेकिन हाँ, सीपीयू के मामले में ये बेजोड़ है और इसका जो ऑप्टिमाइजेशन है कमाल का है, ये कभी आपको बोर नहीं करेगा और जितना भी आप फास्ट कीजिएगा ये आपसे ज़्यादा ही आप एक कदम रहेगा। तो अब बारी आती है गेमिंग की। दोस्तों गेमिंग लवर के लिए छोटे मोटे गेम्स वगैरह खेल ही सकते हैं। दो चार जीबी का जो गेम्स इसके ऐप लाइब्रेरी में बहुत सारे हज़ार गेम्स है, वो सारे सपोर्ट कर लेते हैं। लेकिन हैवी जो गेम्स होते हैं उसके लिए आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि Mac mini M2 chip के साथ आया है, ये बेसिकली जो है सीपीयू से रिलेटेड है और इससे रिगार्डिंग जो भी वर्क है आपको अच्छा से, और जीपीयू भी इसमें बहुत कमाल का है, ऐसा नहीं है। हार्ड कोर लवर जो होते हैं गेम के लिए उनके लिए ये नहीं है। और मैं कुछ गेमिंग टेस्ट भी किया हूँ, वीडियोस देख लीजिएगा, वहाँ आपको मिल जाएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं कि ये Mac mini किन के लिए है। आपको प्रोडक्टिविटी करनी है, वीडियो एडिटिंग करनी है, म्यूजिक से रिलेटेड काम करना है। इसका मतलब ये हुआ कि जो भी आप एक्टिविटी करना चाहते हैं गेमिंग छोड़ करके, जिसमें सीपीयू से रिलेटेड हो, बहुत शानदार तरीके से हैंडल करता है। जो लोग एक शानदार पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, जो घर में या ऑफिस में बैठ करके काम करना चाहते हैं और चाहते हैं कि लंबे समय तक ये मेरा साथ दे, एक बार मैं खरीद लूँ तो 10 साल तक कोई दिक्कत नहीं हो, और एक एप्पल के इकोसिस्टम में आना चाहते हैं, उनके लिए ये बेजोड़ चीज़ है। आपको बिना कोई सवाल के हुए इसको खरीद लेना चाहिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आपको बेस्ट ऑफर भी देखने को मिल जाएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके कुछ कॉन्स की। तो इसमें कॉन्स तो ज़्यादा कुछ ऐसा है नहीं, लेकिन हाँ पहला जो है वो गेमिंग। आप गेमिंग इसके लिए हार्ड नहीं कर पाइएगा, हार्ड कोर गेमर्स के लिए नहीं है। दूसरा जो कि बहुत ही रेयर चीज़ है वो है एट के वीडियो। एट के वीडियो, सिक्स के वीडियो ये सब सपोर्ट नहीं करता है, इसको आप एडिटिंग नहीं कर पाइएगा। तो अगली पॉइंट है वो है विंडोज के जैसा, जो आप मस्त तरीके से कहीं से भी कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके बिंदास यूज कर पा रहे थे, वैसा इसमें नहीं देखने को मिलेगा। यहाँ तक कि दोस्तों मैं फोटोशॉप पर बहुत सारा वर्क करता था, लेकिन इसमें फोटोशॉप अभी परचेज नहीं किया हूँ और मैं नहीं कर पा रहा हूँ। बहुत सारा जो फोटो एडिटिंग है वो ऐसा ही पड़ा हुआ है मेरे SSD में, और इसके साथ ही साथ और बहुत सारा जो सॉफ्टवेयर है वो आपको ईजिली नहीं मिलेगा। अगर आप कहीं से उपाय करके कुछ ले भी लेते हैं, इंस्टॉल कर भी लेते हैं, तो ये हटा दिया जाएगा। दो सौ छप्पन जी वाला मेरा SSD है Mac mini में, तो जब भी मैं हैवी वीडियो एडिटिंग करता हूँ बहुत जल्दी रैम भरना शुरू हो जाता है। तो रैम भरने की वजह से दोस्तों ये आपका जो मैक है वो स्लो तो नहीं होता है, लेकिन कभी-कभी स्पिनिंग व्हील्स देखने को मिलता है एक सेकंड या दो सेकंड के लिए। तो ये लगता है कि ऐसा क्यों हो गया, मैक में तो ये सब का कोई झंझट नहीं है। आप बहुत दिन तक बहुत सारे जो इसके कैशेस फाइल्स है वो क्लियर नहीं करिएगा तो ये सब देखने को मिलेगा, और बाकी ऐसा कोई दिक्कत नहीं है। दोस्तों फाइनली कंक्लूजन की बात कर लिया जाए तो उसमें सबसे पहले इसकी प्राइसिंग को देख लेते हैं। तो दोस्तों साठ हज़ार के रेंज में और ऑफर में आपको 5000 तो हमेशा डिस्काउंट देखने को ही मिल रहा है। इससे बेहतर मुझे विंडोज़ और मैक में कोई ऑप्शन नहीं दिखता है। अगर आप 15000 और लगा करके मैकबुक एयर भी लेते हैं तो इतना अच्छा परफॉर्मेंस आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि वो एम वन है और ये एम टू चिप के साथ आया है। तो ये अपना जो सेगमेंट है, प्राइजिंग सेगमेंट है, ये सबको पछाड़े हुए है। विंडोज़ में तो कोई इसका मुकाबला नहीं कर सकता है, सबको बीट दे देगा। तो ये कंक्लूजन के तौर पर दोस्तों ये है कि इस रेंज में ये बेस्ट चीज़ है, बेस्ट रिजल्ट आपको प्रदान करके देगा, प्रोडक्टिविटी में ऑसम है। अगर आपको लेना है बेहिचक इसको ले सकते हैं। जितना देर इसको ऑन रखना है आप रख लीजिए, जितना हैवी वर्क करना है कर लीजिए, मूवीज़ देखिए, वेब सीरीज देखिए, फोटो एडिटिंग कीजिए, वीडियो एडिटिंग कीजिए, गाना सुनिए, कुछ भी कीजिए, तमाम बेसिक से हाई लेवल के कोडिंग, डिकोडिंग, शेयर मार्केटिंग कुछ भी कीजिए, आपको कभी ये हीटिंग इशू नहीं प्रदान करता है, क्योंकि इसका जो कूलिंग फैन है कमाल का काम करता है। दोस्तों ये था मेरा पाँच महीने का बेजोड़ अनुभव जो फील किया इस mac mini के साथ। वो ये वीडियो जो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो आप लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिएगा। नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किए कर दीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों इसी बात के साथ मैं अपनी बातों को देता हूं विराम और आपको आराम, और फिर मिलते हैं किसी और नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय।